साथियों, आज का वीडियो आपके लिए गेट सेक्शन हो सकता है, परंतु यदि आपने वीडियो को पूरा देखा तो निश्चित ही ये वीडियो आपके लिए भविष्य में लाभकारी होगा। तो नमस्कार साथियों, मैं हूं रामनिवास मेहरा, जो आज आपको कंप्यूटर से स्क्रीनशॉट लेने की प्रक्रिया इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो प्रक्रिया बताने से पहले साथियों, मेरा हमेशा की तरह आपसे छोटा सा निवेदन रहेगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी प्रेस कीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार के महत्वपूर्ण कंटेंट लगातार आपको चैनल पर मिलते रहेंगे। तो चलिए साथियों, जानते हैं कंप्यूटर से स्क्रीनशॉट लेने की प्रक्रिया। कंप्यूटर से स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको कोई ऐप इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं है, खुद आपका सिस्टम आपको स्क्रीनशॉट लेने का ऑप्शन अवेलेबल करवाता है। तो उसके लिए आपको यहाँ एक सर्च बार मिलेगी, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपका जो कर्सर है यहाँ टाइपिंग के लिए रेडी हो जाएगा। तो आपको यहाँ लिखना है स्निपिंग टूल्स। जैसा मैंने मैं लिख रहा हूँ साथियों, ऐसा ही आपको लिखना है स्निपिंग टूल, आपको ये लिख के सर्च करना है। तो आपको यहाँ ऊपर दिखाई देगा स्निपिंग टूल नाम से जो ऐप आपके सिस्टम में पहले से इंस्टॉल है वो आपको यहाँ दिखाई देगी। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो अब आपको यहाँ न्यू का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप न्यू पर क्लिक करेंगे, आपके सामने आपके लैपटॉप, कंप्यूटर या डेस्कटॉप जो भी आप यूज कर रहे हैं उसकी स्क्रीन आपको इस तरह से दिखाई देगी। अब जिस भी एरिया का आपको स्क्रीनशॉट लेना है, मान लो कि मैं इस एरिया का स्क्रीनशॉट लेना चाहता हूं, तो मैं कर्सर को कोने में ले जा चुका हूं। उसके बाद हमें करना क्या है, माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस कर लेना है और उसे छोड़ना नहीं है। अब आपको क्या करना है, जितने भी एरिया का स्क्रीनशॉट लेना है उस एरिया को आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब मैं एरिया पूरा यहाँ सेलेक्ट कर चुका हूँ। उसके बाद हमें जो हमारा माउस का लेफ्ट बटन है उसे छोड़ देना है। जैसे हम इसको छोड़ेंगे, जो हमारा स्क्रीनशॉट है वो लिया जा चुका है। अब उसे देखने के लिए आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ आपको स्निपिंग टूल्स जो है वो दिखाई देगा ऐप। तो स्क्रीनशॉट हमारा आ चुका है। अब यदि आप इसे देखना चाहते हैं कि ये कहाँ पर गया है, आपके सिस्टम में ये किस जगह है, आपको हो सकता है इसको शेयर करने की आवश्यकता हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा दिस पीसी नेम से, तो आप यहाँ पर डबल क्लिक कीजिएगा। जैसे आप यहाँ डबल क्लिक करेंगे, अब आपके सिस्टम में जितने भी फोल्डर है वो आपके सामने खुलकर आएंगे। तो आपको यहाँ एक फोल्डर मिलेगा पिक्चर नेम से, तो आप यहाँ क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, अब आपके सिस्टम में पिक्चर फोल्डर आपको दिखाई देंगे। कितने पिक्चर फोल्डर आपके सिस्टम में है वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। उनमें से एक पिक्चर फोल्डर आपको यहाँ मिलेगा स्क्रीनशॉट नेम से, तो आपको इस पर डबल क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर डबल क्लिक करेंगे, जो भी स्क्रीनशॉट आपने लिया है वो स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पर मिल जाएगा और यहाँ से आप उसे देख भी सकते हैं और जहां भी आपको इसको शेयर करना है वहां इसे आप शेयर कर सकते हैं। तो उम्मीद है साथियों जानकारी आपके लिए लाभकारी रहेगी और यदि जानकारी आपके लिए लाभकारी रहे तो इस जानकारी को हमारे प्रत्येक साथी तक पहुंचाने का कष्ट कीजिएगा। और हाँ साथियों, वीडियो के अंत में आप वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं साथियों इसी तरह के नवीन और इम्पोर्टेंट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय।